आपके सामने प्रेस्टत है चार राज्यों का रेजल्ट तो देखिए किस सरकार ने कितनी सीठे जीती है भारती जंता पार्टी ने राजस्तान में जीती है एक से पंद्रे सीठे और इंडियन नेशनल पार्टी कांग्रेस ने गुनत्तर सीठे जीती है और बहुजन समाज के खाते में यहां आई हैं सिर्फ दो शीटें अधर की खाते में गई हैं यहां तेरे शीटें एक वार फिर से संग दीदी भारती जनता पार्टी एक सपंद्र है, कॉंग्रेस गुनत्तर और बोजन समाज पार्टी दो यह शीटें यहां जीती हैं अब आपके सामने 36 गड़ का रिजल्ट तो 36 गड़ में भारती जनता पार्टी की आई हैं 54 सीट हैं और इंडियन नेशनल कॉंग्रेस पार्टी की आई हैं 35 सीट हैं जनता कॉंग्रेस के खाते में 0 सीट हैं अधर के खाते में 1 सीट गई है यहां पर यह 36 गड़ का रिजल्ट आप देख रहे हैं और आगे तिलंगाना का देखेंगे तिलंगाना में भारती जन्ता पार्टी की सीटें हैं आठ इंडियन कॉंग्रेस की पार्टी हैं 64 और भारत राष्ट की के गुंदालीश सीटें हैं ऑल इंडिया मجलिश साथ अधर एक यह पार्टी की सीटें यह निकल के आई हैं तिलंगाना में आगे देखेंगे मध्य प्रदेस का मध्य प्रदेस में भारती जंता पार्टी की की सीटे निकलके आई हैं तुमारी 163 और कॉंग्रेस की सीटे निकलके आई हैं 66 सीटे बोजन समाज फार्टी के खाते में यहां जीरो सीट है और अधर के खाते में यहां एक सीट आई है यह आज का रिजल्ट वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब जर सब्सक्राइब पर्वादेब